नमस्कार दोस्तों दोस्तों खाने के बिज़नेस के लिस्ट में एक और नाम जोड़ने जा रहा हूँ और वो है biryani ka business. दोस्तों biryani business का स्टॉल आप लगाएँ, शॉप आप शुरू करें, जैसे भी आप करें, ये अच्छा खासा एक इनकम का ज़रिया है और इसमें से आप अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। ये ऐसा बिज़नेस है जिसमें इन्वेस्टमेंट कम और प्रॉफिट ज़्यादा है। और हाँ, ये बिज़नेस अगर आप कर रहे हैं तो आपको एक चीज़ बताऊँ कि कई लोग ऐसे हैं जो पहले से ही इस बिज़नेस में उतर के आज अपना बड़ा बड़ा नाम बना चुके हैं, बड़ा ब्रांड बना चुके हैं इस बिज़नेस में। तो ये बिज़नेस जो है वो लॉस का नहीं है, घाटे का नहीं है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, इन्वेस्टमेंट कितना होगा, प्रॉफिट कितना होगा, कहाँ और किस जगह स्टार्ट करना सही होगा, सब कुछ, सारा डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहली बात जो है वो है कि अगर आपने तय कर लिया है कि आपको इस बिज़नेस में आना है तो दो बातें आपको ध्यान देनी होंगी। पहला, बिरयानी आप जो बनाएंगे अगर आपको आता है तो आप खुद बनाएंगे या फिर आपको शेफ़ रखना पड़ेगा। तो ये आपको पहले तय करना है कि भाई बिरयानी आप खुद बनाना चाहते हैं या फिर आपको शेफ़ रखना है, यह आपने तय कर, कर लिया। इसके बाद अगर आप खुद बना रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको शेफ़ का खर्चा नहीं लग रहा है, लेकिन अगर आप शेफ़ रख रहे हैं तो फिर उसका खर्चा आपको लगेगा। खैर, ये एक चीज़ हो गई। दूसरी बात जो आपको ध्यान देनी होगी कि वो है लोकेशन। आपको एरिया का चुनाव चुनाव करना होगा, लोकेशन का चुनाव करना होगा, और वो भी बहुत सोच समझ करके। लोकेशन ऐसा होना चाहिए जो बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया होना चाहिए, लोगों का जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा आना जाना होते रहना चाहिए, ऐसा एरिया होना चाहिए। अब आपको आगे ये तय करना है कि आप जिस जगह ये बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं वो किस तरह स्टार्ट करना चाहते हैं। आप ठेले पे स्टार्ट करना चाहते हैं, रेहड़ी लगाना चाहते हैं, कोई शॉप रेंट पे लेके और फिर आप शुरू करना चाहते हैं, ये आपको तय करना होगा। अब आपने दुकान स्टार्ट करने का जब आपने तय कर लिया कि आपको ठेला या शॉप कुछ करना है इसके हिसाब से, तो अब अगला जो कदम है वो आपको ये करना है कि आपको अपने वहाँ पे ये चीज़ ध्यान देनी है कि अगर आसपास कोई बिरयानी दुकान है, बिरयानी ठेला है, बिरयानी शॉप है, बिरयानी स्टॉल है, बिरयानी रेस्टोरेंट है, जो भी है, वहाँ पे किस रेट पे मिलता है, किस तरह का टेस्ट है, किस तरह की क्वालिटी है, सर्विंग सिस्टम उनका जो है वो किस तरह का है, सारा कुछ आपको ये थोड़ा सा रिसर्च करना होगा। ये रिसर्च करने के बाद अब आपको एक आइडिया होगा कि भाई लोग जब परोसते हैं तो बिरयानी के साथ क्या-क्या देते हैं, ये सर्विंग सिस्टम आपको जानना होगा, उस खाने का टेस्ट किस तरह का है, कस्टमर का फीडबैक कैसा रहता है उस जगह पे, क्वालिटी कैसी है, ये सारा कुछ अगर आपको पता चल जाए तो आप कोशिश करेंगे कि हाँ मुझे उससे बेहतर अपने कस्टमर को देना है। तो आपको किन चीज़ों का ध्यान देना होगा इसके लिए अपने दुकान को सक्सेसफुल बनाने के लिए, वो ये है कि एक तो आपको क्वालिटी और दूसरा आपको टेस्ट, इसी पे ध्यान देना है।
अब एक नॉर्मली आपको मैं बताऊँ कि नॉर्मली मार्केट में रिफाइन ऑयल से बिरयानी बनाई जाती है। अगर आप देसी घी से बनाएंगे तो टेस्ट उसका ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। साथ में अगर आप रायता, सलाद, अचार ये सब अपने कस्टमर्स को दे रहे हैं, सर्व कर रहे हैं बिरयानी के साथ, तो ये और ज़्यादा अच्छी बात है। कस्टमर्स को टेस्ट भी अच्छा लगेगा, क्वालिटी भी अच्छा लगेगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि कस्टमर आपके पास दोबारा आएंगे, साथ ही दूसरों को लेकर आएंगे। तो इस तरह से जो है आपको ये सारा चीज़ मार्केट रिसर्च करने के बाद अपने टेस्ट को, अपने क्वालिटी को बढ़िया कैसे बनाना है ये तय करना है। इसके बाद बारी आती है कि भाई आपने ये सब रिसर्च तो कर लिया, आपने सब कुछ तय कर लिया, लेकिन आपके पास पैसे कितने हैं और आप कितने से शुरुआत कर सकते हैं। तो इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा शुरुआत में, तो कम से कम 10 से पंद्रह हज़ार तक का इन्वेस्टमेंट तो आपको शुरू में करना होगा। अगर आप कोई ठेला या रेड़ी जो कहते हैं उस पर अगर आप शुरू कर रहे हैं तो उसका कम खर्चा में हो जाता है। अगर आप शॉप रेंट पे लेंगे तो उसका थोड़ा सा ज़्यादा आपको लगेगा। तो क्या-क्या आपको सामान लगेगा, अगला चीज़ जो है वो आपको जानना ज़रूरी है। तो देखिए, बनाने के लिए अगर बिरयानी बनाने की बात करें तो आपको जो सामान लगेगा वो है बासमती चावल, मसाला, तेल या फिर घी, चिकन, दही, गैस। साथ में आप जो स्टॉल में शुरू कर रहे हैं या ठेले पे शुरू कर रहे हैं या शॉप पे शुरू कर रहे हैं, ये चीज़ तो आपका लगेगा ही, इस पर खर्चा है। साथ ही पार्सल बॉक्स जिस पे आप जो है बिरयानी को पैक करके कस्टमर्स को देंगे, उसका आपको इंतज़ाम करना होगा, तो उस पर खर्चा है। इसके बाद आपने जो मान लीजिए कि कस्टमर जो आपके दुकान पे आते हैं, ठेले पे आते हैं, शॉप पे आते हैं, तो वो वहाँ पे जो खाएंगे उसके लिए आपको प्लेट्स वगैरह का इंतज़ाम करना होगा, तो इसका खर्चा है। साथ ही प्रोडक्शन के लिए यानी बिरयानी बनाने के लिए जो बर्तन आपको लगेंगे वो आपको ख़रीदना होगा, बैनर आपको बनवाना होगा, सारा कुछ इन सब में आपको खर्चा है। तो इसीलिए आपको जो है कम से कम 10 से पंद्रह हज़ार तक मैंने बोला है, कम से कम में, शायद कुछ ज़्यादा लग जाए या शायद कुछ कम में भी हो जाए। अब मैं आपको बताता हूँ कि शुरुआत में आप कितना जो है बिरयानी मतलब बनाएं ताकि आपको जो है शुरू शुरू में मतलब अब ऑब्वियस सी बात है कि उतने ज़्यादा कस्टमर शुरू में नहीं आएंगे तो फिर आपको नुकसान ना हो। तो आप क्या कीजिए कि शुरू में 2 किलो चावल और 2 किलो चिकन का ही बिरयानी आप बनाएं। इससे क्या होगा कि आपका जो है 2 किलो चावल 2 किलो चिकन का बनाएंगे तो वो आपका बढ़ जाता है, तो फिर वो जब तक ख़त्म हो तब तक आप दूसरे राउंड का इंतज़ाम करके रखिए। लेकिन एक बार में बहुत ज़्यादा आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। आप पहले ये वाला ख़त्म कीजिए, फिर आप जब देखें कि ये ख़त्म होने लगा है तो फिर आप दूसरा राउंड बनाने के लिए आपने शुरुआत कर दीजिए। इससे दो फ़ायदे हैं, एक आपके कस्टमर को ताज़ा बिरयानी मिलेगा, बहुत ज़्यादा पहले का बना बनाया बिरयानी खाने को में नहीं मिलेगा, ताज़ा ताज़ा बना के आप दे रहे हैं ये उनको खाने को मिलेगा, तो ये इसका एक अलग टेस्ट है।
तो ये एक आपका फ़ायदा है। दूसरा है कि आपका माल ख़राब नहीं होगा, बेकार नहीं होगा। कई बार होगा आपने ज़्यादा बना लिया, उतने कस्टमर ही नहीं आए, तो फिर वो चीज़ तो ख़राब, खैर ख़राब नहीं होगा लेकिन वो बासी में आ जाता है। तो क्यों करना है ऐसा? शुरुआत में कम कम बनाइए, जब देखिए कि ये चीज़ ख़त्म हो रही है फिर से चढ़ाइए। इस तरह से आपको हफ्ता दस दिन बीस दिन तक आपको जारी रखना है। फिर जब आप देख रहे हैं कि कस्टमर बढ़ रहे हैं, डिमांड बढ़ रही है, सेल बढ़ रहा है, प्रोडक्शन भी फिर बढ़ा दीजिए। इस तरह से आप कर सकते हैं। अब बात यह है कि भाई बिरयानी कितने तरह के होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। मार्केट में आप पता कीजिए, नॉर्मली आपको थोड़ा सा इसके लिए रिसर्च करना ही पड़ेगा। पर मैं बता दूं कि बेसिक जो जितने प्रकार के बिरयानी जो पब्लिक को खाना पसंद है वो एक तो है आपका देखिए वेज बिरयानी और दूसरा है नॉन वेज बिरयानी। अब इसमें भी इसमें भी कैटेगरी है। वेज बिरयानी खैर मैं आपको बताऊं कि सिंपल में ही बन जाता है, उसमें ज़्यादा उसकी रेसिपी में ज़्यादा झंझट भी नहीं है और ज़्यादा खर्चा भी नहीं है। अगर नॉनवेज की बात करूं तो नॉनवेज में तीन तरह की बिरयानी बहुत ज़्यादा चलती है। एक है आपका चिकन बिरयानी, दूसरा मटन बिरयानी, तीसरा एग बिरयानी। और सबसे ज़्यादा अगर डिमांड किसी की रहती है तो वो है चिकन बिरयानी की। तो ये चीज़ें आपको जानकारी हासिल करनी है, उसके बाद में फिर आपको तय करना है कि आप किस किस तरह की बिरयानी शुरुआत में सर्व करेंगे अपने कस्टमर को, किस किस तरह की बिरयानी बना के बिज़नेस की शुरुआत करेंगे, ये आपको तय करना है। उसके बाद एक चीज़ और है कि food business में आप उतर रहे हैं तो शुरुआत में अगर ठेला, रेड़ी इन सब में आप शुरुआत कर रहे हैं या छोटा सा शॉप लेके ही शुरुआत कर रहे हैं तो वैसे तो शुरुआत में नहीं चाहिए होता है आपको लाइसेंस वगैरह, लेकिन अगर आप शुरुआत से ही बना लें तो आने वाले टाइम में जब आपका बिज़नेस जो है वो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे पहुंचेगा तो आपको कानूनी झमेले में नहीं फंसना है उस टाइम पे। तो आप शुरुआत में ही क्या कीजिए कि एक लोकल आपका म्युनिसिपल ऑफिस के द्वारा वहाँ पे जो भी उद्योग आधार केंद्र वगैरह जो भी जहाँ से भी वो लाइसेंस बनता है, रजिस्टर करना पड़ता है बिज़नेस को, वहाँ से करवाना है। साथ ही फूड लाइसेंस एक होता है F S S A I, इसका लाइसेंस आपको लेना है। ये चीज़ें आप बनवा के अपना रेडी रखिए और इसके साथ आप बिज़नेस की शुरुआत कीजिए ताकि आने वाले टाइम में आपको झंझट में ना पड़ना पड़े, आप पहले से ही रेडी रहें। और जब आपका बिज़नेस जो है थोड़ा बड़ा लेवल पर पहुंच जाए तो फिर आपको जीएसटी नंबर लगेगा, फिर आप वो भी ले सकते हैं। इस तरह से आप शुरुआत कर सकते हैं। इसके बाद होता है बारी कि भाई आप शॉप का नाम जो है, बैनर जो है वो आपको अट्रैक्टिव रखना है और जो भी नाम आप रखिए उसमें बिरयानी शब्द आना ही चाहिए। इस तरह से जो है आपको सोच विचार करके नाम रखना है, बैनर बनवाने हैं। अब बारी आती है कि भाई आपने जो इन्वेस्ट किया है उस कुछ कमाने के लिए ही कुछ किया है आपने ना इन्वेस्ट, तो प्रॉफिट कितना होगा, इनकम कितना होगा। तो देखिए मैं हमेशा कहता हूँ कि किसी भी बिज़नेस में सेल पे ही डिपेंड करता है। जितना ज़्यादा सेल होगा उतना ज़्यादा प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा, इनकम आपको देखने को मिलेगा। लेकिन शुरुआती दौर में मैं आपको फिर भी बताऊं कि अगर कम, जैसे मैंने आपको बताया था कि दो किलो चावल दो किलो चिकन लेके आप बिरयानी बनाइए और उसी से शुरुआत कीजिए, तो फिर जिस तरह से आपका सेल बढ़े उस हिसाब से आप प्रोडक्शन बढ़ाइए। तो भी स्टार्टिंग पॉइंट में भी मैं आपको बोलूँ तो पंद्रह से बीस हज़ार तक आप आसानी से कमा सकते हैं। और फिर धीरे धीरे बिज़नेस को आप, जैसे ही आपका बिज़नेस जो है वो जमना शुरू होगा, कस्टमर बढ़ने शुरू होंगे, डिमांड बढ़ना शुरू होगा, तो फिर ये बिज़नेस की इनकम जो है वो पचास हज़ार और फिर बड़े लेवल पे अगर बिज़नेस पहुंच जाता है तो फिर तो लाखों में आप कमाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है biryani ka business आप स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत ही कम खर्च में कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ती, दिक्कत होती भी नहीं है। तो कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, और नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि मैं इस तरह के business ideas लेकर आता रहता हूँ आप सभी लोगों के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।